तो हमने उसका बड़ा नंबर आम रखा था नेशनल अथोर्टी फॉर साइन्टिफिक एंड टेक्निकल असिस्टेंस इन इन्वेसिगेशन एंडेटक्शन ओफ क्राइम अंडर इंटरी 65C सदूल 7 लिस्ट 1 अफ दे कंस्टूशन मतला मैंने ये बताने की कोशिश की थी कि ये मैंडेट कस्टूशन ने गवर्मेंट ओफ इंडिया को दिया है जिसे उसे करना चाहिए ये उसके करतब और ड्यूटी का हिस्सा है और इस एक्ट में हमने राइट टू प्राइवेसी भी दी थी जैसे हमारे सभी फड्नामेंटल राइट जो है अप्सलूट नहीं होते हैं ऐसे ही राइट टू प्राइवेसी इस नॉट एप्सलूट जैसे ही आप अपराद घटित करेंगे ये डिश्टल चित्रगुत ही आपकी FIR भी कर देगा आपके बुर्द सभी साक्षों को भी देदेगा और आपको जो ना तीन दिन से तीस दिन के अंदर आपको सजा भी दिला देगा इतना पावरफुल जो है सिस्टम था ये जब मैंने 2021 में बहुत लेट ए रिलाइज किया कि मैं दीवाल से सिर मार रहा हूँ देखिए अकल दीरे दीरे आती है बिल्कुल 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 तो हमने ये रिलाइज किया कि जब ये राजनेता स्वैम अपरादी है और अपरादीयों को ही प्रोफरेंस दे रहे हैं अपरादीयों को ही टिक्ट दे रहे हैं लेहाजा इन से जो है उम्मीद करना मुफ्ता के अलावा कुछ नहीं है। ये राजनेता इतने घड़िया लोग हैं कि जिन कारकरताओं के कारण ये राजनेता बने हैं ये अपनी ही वेवस्ता से उन्हें प्रतारत करते हैं फिर थोड़ी बहुत राहत दे के उन्हें अपना पैसा देता है जो बाहुबली है दलवदलू है जो अपरादी है उसको जो है ये वो देते हैं अभी मैं एक कल ही एक वीडियो को देख रहा था जिसमें बताया गया कि बिहार का जो 85 वेच का इस ऑफिसर जिसकी हत्या जिस वेक्तिने की थी उसको जेल से रहा करने के लिए और उसका रियाई आदेश लेकि ये दुष्ट खुद गया था जिसको मुख मंत्री विहार किते हैं तो मेरा कहना है कि ये इतने दुष्ट हैं तो एदी हम इस पूरी विवस्था को एदी दो मिनिट के लिए राक्षिसी विवस्था कहें इसको हम बहुत परपस्फुली कह रहे हैं आप मेरी हर बात का कैलिबरेटेट समझना और मेरा ये लक्ष भी है कि इस बारताल आपको मैं बहुत जल्दी समेट लूँ राइट क्योंकि लंबी बात होने पर फिर आदमी को सुनने और कहने दोनों की जो है ना वो थोड़ी सी खतम होने लग जाती है तो मैं इसे बहुत जल्दी समेटना चाहता हूँ फिर आप पूछेंगे तो आगे बढ़ाएंगे तो जो ये राक्षिसी विवस्ता है हम बच्तन से कहानियां पढ़ते आए हैं कि राक्षिस की जान एक तोते में होती है तो इस आज की राक्षिसी विवस्ता की जान जिस तोते में है उस तोते का नाम राजनेता है हम इस राक्षिसी विवस्ता को तब तक नहीं बदल पाएंगे जब तक हम इन राजनेता नामक प्राणियों को हराने का कोई साधन ना बनाएं तो आपको किसंगी जो है ना जानके बहुत अच्छा कि Crime Free भारत मिसन ने 21 लक्षों के सहत महा परवर्तित भारत को जमीन पर उतारने के लिए इतनी पावर्फुल विवस्ता बनाई है जिसमें ना किसी के सामने हाट फैलाना होगा और यह सभी राजनेता अपनी हार सुईकार कर लेंगे मद्दान के पहले सुईकार कर लेंगे तो आप ऐसी विवस्ता को जानना नहीं चाहेंगे जानना ही नहीं चाहेंगे ज़र उस विवस्ता के लिए हमें कुछ भी करना पड़ा किसी भी हद तक तो वो भी करेंगे ग्रेट ग्रेट तो इसमें एक छोटा सा एप है जिसके आप हिस्सा बन चुके हैं जिसका नाम है क्राइम फिरी भारत मिसन एप राइट इस मिसन में वो चावी डाल दी गई है कि इसका इदि हम ठीक धंक से उपयोग करेंगे तो हम जो है दो हजार तेईस में मद्द प्रदे को ना केबल पराजित कर पाएंगे बलकि अदकांस की जमानतें भी जब्त होंगी और हमारे खीचे से पांच पैसे नहीं हमें कोई जलूस निकालना होगा नहीं किसी को अरजी देना होगी और नहीं हमें अपना प्रचार करना होगा नहीं हमें अपने लिए बोट मांगना ह इसके बाद भी ये इतनी बुरी तरह से सिकस्त करेंगे खा जाएंगे कि इन्हें आमसमाय लेने में जिजक होगी संकोच होगा इतने ये इतनी हार सुईकार कर लेंगे ऐसे पावरफुल मॉडल को आप नहीं सुनना चाहेंगे बिलकुल सुनना चाहेंगे और ऐसे ही मिनट लगेंगी हम भी उन्हें यही कहते हैं कि यह ववस्ता अगर बदलनी है तो आपकोए रही हना ना बैटना होगा अपने लोगोंके बैटके चाहा होगी इतना तो कर सकते हैं और बिलकुल बिलकुल यहिती हम अपने नेटवर्क के जुड़े लोगों से देखो आज ए ये दुश लोग महंगाई के ऊपर महंगाई और बाकी चीजें करके ये धनी के ऊपर धनी होते जा रहे हैं, पहले एक व्यक्ति कमाता था, पूरे कुनवे को पाल लेता था, पूरा कुनवा कमाता है, वो भी कम पड़ जाता है, और हम मैंसे हर कोई बिजी है, तो यदि हम नेटवर्क के पास पहुँचें, नेटवर्क का मतलब है अपना परिवार, अपने पड़ोसी, अपने मित्र, अपने रिस्तेदार, अपने विभिन सरकल से जुड़े हुए लोग, जैसे आपने इतने सारा काम किया है, तो कितने सारे लोग आप से जुड़े होंगे, तो व तोड़ लेंगे और वो भी उनकी सोच और छमता के अंसार हम अपनी बात उन पर ना थोपें बिलकुल बिलकुल तो इसके लिए हमने एक क्राइम फ्री भारत यूट्यूब चैनल बनाई हुई है जिसमें की हमने 12 स्मार्ट इंडिया है का थौन की हैं त्रेपर प्राण रखने वाले इन राजन देताओं को पराजित करने की है और उसको पराजित करने के लिए भी हम बड़े आसानी से काम कर सकते हैं तो जो क्राइम फ्री भारत यूट्यूब चैनल है उसमें इस समय 3300 से अधिक वीडियोज हैं जिसकी जो सोचो वो वाला वीडियो द करना होंगे और आपका चुनाव हो जाएगा और आज की तुला में हजार गुना पारदर्सी होगा और आगे चलके 100% पॉपलेशन अपना बोट देने के लिए भी विवस होगी यदि वह अपनी संभेधानिक जिम्मेवारी पूरी नहीं करेगी तो उसके लिए उसे हर है कि हम रसाइनिक बिस्कु कैसे खतम कर देंगे हम निरोगी और दीरगायों हो जाएंगे और किसानों की आमदनी पाच गुना और मजदुरों की दस गुना होगी जो बाद में बढ़के 25 गुने से भी जादा पहुँच जाएगी भारत में एक भी एक सावेक्ति नहीं रह कंट्री आइड नोट फाइंड इविन ए सिंगल पूर मैन और बैगर यह मैंनी कह रहा हूं यह लॉड मैकाले ने सेकंड फरवरी 1835 में बिट्स पाली अमेंट में 1780 पेज की रिपोर्ट तीन साल गुमने के बाद जो रिपोर्ट बनाई थी उस रिपोर्ट में यह बात कही है तो मैं यही कह रहा हूं कि हम जो है पात साल में जिस लॉड मैकाले ने जो सेकंड फरवरी 1835 को कहा है मैं तली सरण गुप्त कह रहे हैं कि हम दो हजार उन्तिस तक उस भारत को जमीन तो उतार देंगे तो आपको जो है जो है और आपको डिसकोर्स देखना है कि कैसे क्राइमफरी भारत होगा कैसे बिना ठाने जाए आपकी एफ आई-र दर PH होगी गलत एफ-र दर्ज करने पर कैसे सर्टेंटी से आप पनिस होंगे कैसे जो है पंदरा दिन में उन अकाट साक्षों को हम संगरित कर पाएंगे जो आज की हमारी पुलिस सोचने की स्थी में नहीं है वो साक्ष खटे हो जाएंगे और पंदरा दिन में चालान पेस हो जाएगा और distributed video based trial system के माध्यम से बिना code जाए अधकांस cases में तीन दिन में और अरेक तम तीस दिन में आपको नहाएं मिल जाएगा और digital चत्रगुप्त के माध्यम से जब अपराद अपराद करने निकलेगा तो 99% cases में यह predict हो पाएगा कि अपराद करने निकल रहा है और तो हम जो है 99% cases में अपरादी को अपराद करने के पूर्ब अपने चुने हुए इस्तान पर रास्ते में गृफ्तार कर पाएंगे अपरादियों के लिए अपराद करने का option खतम हो जाएगा इतना powerful विवस्ता है और फिर उसकी पांचमी certainty कह रही है कि जब हमें सब कुछ ही मालूम है तो हमारी विवस्ता खुद अपरादियों के पास पहुँचेगी और उनको बताएगी कि भाई साब अब आप अपराद करने की स्थिती में नहीं है वाई डॉंट यू रिहागेट रिहाविलिटेट आ आप पुनर्वासित क्यों नहीं हो जाते हैं गच्छे नागरिक क्यों नहीं बन जाते हैं देखिए मैं गुना का एस भी रहा हूं वहां सभी किन्रेल ट्राइब्स रहती है राइट जानता हूं आपको और साहिगा आज मैंने जैसे ही इसा आपकी एप को जोईन किया तो आ आप मद्धर परदेश से हैं हां मैं मद्धर परदेश में स्री राम गुपाल बंसल जी है मेरी उन से भी बात हुई थी क्योंकि हम जो आप जो क्राइम भारत का अभिणान लेके चल रहे हैं उससे मैं बहुत परवावित हूं और मैंने उनको कहा था कि देखिए क्राइम फ ठीक भी हम देकर आए हुए हैं लेकिन उस पर कोई कारवाई नहीं हो रही है अगर कोई ऐसे व्यक्ति या आपकी जैसे बंसल जी की विए भारत्य सवाशना है आप लोग छोटे-छोटे संगठन मिलके अगर इस आवाज को उठाएं तो भारत देश गरीब नहीं है भारत करना चाहता हूं कि अब हमें आवाज